आज की इस वीडियो में हम लोग math के मॉडल सेट 2 को पढ़ने वाले हैं और यहाँ पर हम लोग सेक्शन ए के कंप्लीट सॉल्यूशन को देखेंगे, यानी कि क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 30 तक सॉल्व करेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है क्या है कि निम्नलिखित में से कौन 140 का अभाज्य गुणनखंड है। मतलब आपको सबसे पहले 140 का अभाज्य गुणनखंड करना पड़ेगा, फिर आपको पता चलेगा। तो चलिए करते हैं। जैसे कि 140 हो गया, दो का बड़ा कटेगा दो सते चौदह, एक जीरो आ जाएगा, फिर दो का बड़ा कटेगा पैंतीस बार में सत्तर होता है, फिर पाँच का बड़ा कट जाएगा पाँच सते पैंतीस, तो और तो कटेगा नहीं, आप चाहे तो एक बार सात से काट सकते हैं, सात के सात। तो 140, ये जो 140 आया ये किसके किसके बराबर आया, दो तो दो है तो दो गुना दो लिखेंगे, फिर एक तो पाँच है एक तो सात है तो क्या लिखेंगे पाँच गुने सात। क्लियर है। अब दो के टो है तो दो टो है तो यानी दो का स्क्वायर लिखेंगे गुना पाँच गुना सात, ऐसा ऑप्शन है क्या, देख लीजिए एक बार, दो का स्क्वायर गुने पाँच गुने सात, हाँ दो का स्क्वायर गुने पाँच गुने सात ये वाला है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है। देखिए आपको शायद थोड़ा आवाज आपको दूसरा तरह से सुनाई दे रहा होगा, एक्चुअल में एकदम सुबह सुबह वीडियो बना रहा हूँ तो सुबह सुबह मतलब ऐसा ही आवाज आता है। तो एक्चुअल में खैर आप मैनेज कीजिए, आप वीडियो को अच्छे तरह तरीके से देखिए, समझिए, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कीजिए और एक सुंदर सा कमेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 भी बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या है सर क्वेश्चन नंबर 2? देखिए यहाँ पर कुछ नहीं होता, यहाँ पर जो चित्र होता नहीं, ये जो एक्स लाइन को देखा जाता है कि एक्स लाइन में ये ग्राफ के बार कट करता है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक बार कट किया हुआ है, एक बार यहाँ पर कट किया है, यानी कि एक्स लाइन में दो बार कट किया है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ये वाला देख लेते हैं, नहीं ये वाला आपको नहीं देखना है, केवल और केवल आपको एक्स वाला देखना है कि एक्स अक्ष में के बार कट किया है। तो यहाँ पर एक बार और यहाँ पर एक बार, दो बार कट किया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो। क्लियर है। यानी एक्स अक्ष में देखिए कि के बार कट कर रहा है, एक्स अक्ष में जितना बार कट करेगा वही होगा आपका आंसर। तो यहाँ पर दो बार कट किया है तो इसका सही आंसर होगा दो। आगे बात करें, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यक है। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस थ्री है ना, तो एक्स स्क्वायर माइनस थ्री है, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या है, इसे एक्स स्क्वायर तीन को लिख सकते हैं, रूट तीन का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से लिख सकते हैं, ये रूट तीन है, रूट तीन का स्क्वायर। क्लियर है। अब देखिए ये एक फॉर्मूला में आ गया, कौन सा फॉर्मूला कि A square minus B square का फॉर्मूला, और A square minus B square क्या होता है हमारे पास, A minus B into A plus B होता है। चाहे तो आप ए प्लस बी पहले लिख सकते हैं, बाद में ए माइनस बी लिखिए, उससे कोई मतलब नहीं होता है। मतलब ये ए का काम कर रहा है और ये बी का काम कर रहा है, यानी इसको लिखेंगे एक्स माइनस रूट तीन और इसको लिखेंगे एक्स प्लस रूट तीन। क्लियर है। अब शून्यक बोला है ना, शून्यक मतलब इसको जीरो के बराबर कर देंगे, तो x माइनस रूट तीन को एक बार जीरो के बराबर कर देंगे तो यहाँ से मिल जाएगा, ये माइनस रूट तीन है, इधर आएगा तो प्लस रूट तीन होगा। फिर ये जो x प्लस रूट तीन है इसको एक बार जीरो के बराबर कर देंगे तो ये जो x प्लस रूट तीन है इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस रूट तीन। तो एक आंसर आएगा हमारा रूट तीन और एक आंसर आएगा माइनस रूट तीन। तो क्या ऐसा ऑप्शन में है? हाँ सर यहाँ पर है, देखिए एक है हमारे पास रूट तीन और एक है माइनस रूट तीन, तो ये जो ऑप्शन नंबर सी है ये इसका सही आंसर है। क्लियर है, दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है। द्विघात समीकरण मतलब क्या है कि मैक्सिमम घात जो होगा वह दो होना चाहिए। मैक्सिमम घात क्या होना चाहिए, दो होना चाहिए। यानी जो समीकरण होगा यह इस फॉर्म में होना चाहिए, A x square plus B x plus C बराबर जीरो, मतलब इस फॉर्म में रहेगा तभी हम लोग बोलेंगे कि यह द्विघात समीकरण है। अब देखिए एक्चुअल में इसमें क्या होता है, मतलब जो एक हमारा जो एक्स है, मतलब एक्स स्क्वायर वाला टर्म होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एक्स स्क्वायर वाला टर्म होना चाहिए। अगर एक्स स्क्वायर वाला टर्म होगा तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, द्विघात समीकरण बोलेंगे। कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है आपको। तो अगर यहां पर देखा जाए, देखिए अगर आप बना के अगर हर एक क्वेश्चन को नहीं बनाएंगे ना फिर भी आप समझ सकते हैं एक ट्रिकी कंसेप्ट से। देखिए ध्यान से, जैसे यहां पर, यहां पर हमारा क्या है, देखिए एक्स माइनस टू का स्क्वायर है, यानी यहां से आपको एक एक्स स्क्वायर मिलेगा, ठीक है। इधर तो आपको देखिए, इधर तो बराबर की इधर हमारा कोई भी एक्स स्क्वायर वाला टर्म नहीं है, मतलब इधर टू एक्स वाला टर्म है, ठीक है। इस पर अगर बात किया जाए, देखिए एक्स गुना एक्स होगा तो यहां से हमारा एक्स स्क्वायर होगा और यहां पर ये एक्स और ये एक्स गुना होके एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यानी देखिए ये जो एक्स स्क्वायर है और ये एक्स स्क्वायर है कट जाएगा, मतलब यहां तो एक्स स्क्वायर वाला टर्म नहीं है, यहां पर एक्स स्क्वायर वाला टर्म नहीं है। यहां पर अगर बात किया जाए तो देखिए यहां पर एक्स है, यहां पर एक्स है, तो एक्स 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 स्क्वायर हो जाएगा। फिर बराबर किधर देखा जाए तो यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर एक्स है, तो एक्स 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 स्क्वायर हो जाएगा। यानी देखिए प्लस माइनस, जैसे एक्स स्क्वायर इधर है ना, बराबर किधर एक्स स्क्वायर है, कैसे कट रहा है इस चीज को आप समझना चाहते हैं ना, तो ये प्लस एक्स स्क्वायर बराबर किधर आएगा तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर इस तरह से कट ही जाएगा ना। तो बस यहां पर भी देखिए तो इससे यहां पर भी एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट जाएगा। एक्चुअल में मतलब यहां पर आपको एक्स स्क्वायर देखने को मिल रहा है, मतलब मैक्सिमम घात यहां पर आपको दो मिलेगा, यानी इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आपको बनाने का जरूरत नहीं है, आप नहीं भी बनाएंगे लेकिन फिर भी आप पता कर लेंगे कि कौन वाला होगा। लेकिन अगर आप चाहे तो इसको बना भी सकते हैं, जो ऑप्शन नंबर ए आया है एक एक करके आप बना बना के भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि है एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस एक बराबर टू एक्स माइनस थ्री है, इसको आप चाहे तो बना सकते हैं। कैसे बनेगा, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, क्या होता है A square minus two A B plus B square, ठीक है, प्लस एक बराबर two x minus three. Clear है। तो ये एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर माइनस दो दूनी चार, तो चार एक्स प्लस दो का स्क्वायर कितना चार, चार और ये वाला यहाँ पर एक है तो चार और एक पांच हो जाएगा। ये प्लस टू एक्स बराबर किधर आएगा तो माइनस टू एक्स, ये माइनस थ्री है इधर आएगा तो प्लस थ्री। बस सिंपल सा आप सॉल्व कर लीजिए इसको क्या दिक्कत है। तो ये देखने में मतलब ट्रिकी जो कंसेप्ट मैंने आपको बताया जिस तरह से उस तरह से आप पता कर लेंगे, कोई जरूरी थोड़ी नहीं कि आपको बनाना है, आपको तो एक आंसर पे टिक करना है, बस कहानी खत्म, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए सर क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव की A x square plus B x plus C बराबर जीरो के दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे। देखिए बच्चों कि ये जो A x square plus B x plus C बराबर जीरो, ये क्या है, हमारे पास एक द्विघात समीकरण है। अब इसका जब हम लोग मूल निकालते हैं ना, सबसे पहले हम लोग निकालते हैं B square minus four A C. तो B square minus four A C जब निकालते हैं तो यहाँ पर हमारा तीन कंडीशन बनता है, तीन कंडीशन बनता है। अब मान के चलिए जो B square minus four A C है इसका मान या तो जीरो आ सकता है, या फिर इसका मान क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, यानी कि कोई पॉजिटिव वैल्यू आएगा। इसका मान क्या हो सकता है कि नेगेटिव वैल्यू भी आ सकता है। अब जो नेगेटिव वैल्यू होता है ना, ये जीरो से छोटा होता है। जो नेगेटिव वैल्यू होता है ये जीरो से छोटा होता है, मतलब जीरो इसको मार देगा। ये जब जीरो आएगा मतलब ये जीरो के बराबर होगा। जब पॉजिटिव वैल्यू आता है ना तो ये जीरो से बड़ा होता है, अब ये जीरो को ही मार देगा।
यानी सर क्या इसको लिख सकते हैं कि b square minus four A C अगर पॉजिटिव आता है तो ये जीरो से बड़ा होगा। B square minus four A C क्या हो सकता है, जीरो के बराबर भी आ सकता है, यानी बराबर जीरो। और ये जो b square minus four A C अगर नेगेटिव आता है तो जीरो ही इसको मारेगा, तो b square minus four A C क्या हो जाएगा, जीरो से छोटा भी हो सकता है। क्लियर है। अब देखिए जब जीरो से बड़ा होता है ना b square minus four A C, यानी कि प्लस वाला जब आता है ना, ये वाला कंडीशन जब होता है तो दो हमें यहाँ पर अलग अलग वास्तविक मूल मिलता है, यानी कि दो भिन्न भिन्न वास्तविक मूल मिलता है। और जब बराबर आ जाएगा ना तब दो बराबर बराबर वास्तविक मूल मिलेगा, और अगर माइनस वाला आ जाएगा ना तो कोई भी वास्तविक मूल नहीं प्राप्त होगा, मतलब अवास्तविक मूल प्राप्त होगा, जो आप क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। अभी आपको नहीं पढ़ना, क्लास टेंथ में आपको नहीं पढ़ना है, जब आप आगे क्लास जाएंगे इलेवेंथ ट्वेल्थ उस टाइम आप पढ़, आपको पढ़ने को मिलेगा। क्लियर है बात कि अगर माइनस वाला होता है तो कोई भी मूल प्राप्त नहीं होगा, अगर प्लस वाला आता है तो दो अलग अलग मूल प्राप्त होगा, और अगर बराबर होता है तो दो बराबर बराबर वास्तविक मूल प्राप्त होगा। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन में क्या कहा गया कि दो भिन्न वास्तविक मूल, मतलब दो अलग अलग, तो अलग अलग कब होगा, जब पॉजिटिव होगा, मतलब ये वाला कंडीशन जब होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है कि b square minus four A C greater than जब जीरो होगा तब क्या होगा, दो भिन्न भिन्न वास्तविक मूल प्राप्त होगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आया, तो इसका आंसर होगा option number A. Question number six देखिए क्या निकालना है, सार्वंतर निकालना है। एक एपी दिया गया है चार दस सोलह बाईस। देखिए अगर आप कुछ भी नहीं निकालेंगे ना फिर भी आप बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं, देखिए कितना कितना बढ़ रहा है, यही इसी को बोलते हैं सार्वंतर। तो चार से दस मतलब छः बढ़ा, फिर दस से सोलह यानी कि छः बढ़ा, फिर सोलह से बाईस यानी छः बढ़ा, मतलब हर जगह पे छः छः बढ़ रहा है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, प्लस छः। या फिर आप बना सकते हैं, बना के भी निकाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो आप बना लीजिए। देखिए सर कैसे बनाते हैं, ये जो पहला वाला पद है इसको हम लोग ए वन बोलते हैं, जो दूसरा वाला पद है इसको हम लोग ए टू बोलते हैं, और डी का जो फॉर्मूला होता है ये होता है A two minus A one. तो ये दस को लिखेंगे पहले क्योंकि ए टू है ये, चार को लिखेंगे बाद में क्योंकि ए वन है, ए वन होता है सूत्र में, तो दस में चार गया तो कितना बचेगा, छह। बस कहानी खत्म हो गया आंसर। कोई दिक्कत है का? सिंपल है, सिंपल सा फंडा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। या फिर आप डायरेक्ट ऐसे मुंह में ही बता सकते हैं कि क्या होगा, कितना कितना बढ़ रहा है, बस उसी को बोलते हैं सार्वंतर, जिसको इंग्लिश से बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, यदि समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए बराबर दस है, देखिए ए बराबर दस दिया हुआ है, क्लियर है, सार्वंतर डी का मान दिया है, ये भी दस है, तो तीसरा पद होगा सर, तीसरा पद यानी कि ए थ्री। देखिए किसी भी पद को आप निकालिए, बहुत ही सिंपल सा फंडा है, जो भी पद निकालना है सबसे पहले आप ए वन लिख दीजिए। अब तीसरा पद निकालना है तो एक घटा दीजिए, तो एक घटा देंगे तो कितना होगा, टू डी होगा। मान के चलिए कि अगर आपको ए दस, दसवां पद निकालने के लिए कहा जाता है, कुछ नहीं करना आपको यहाँ पर ए वन लिखना है और दस में अगर एक घटा देंगे तो कितना होगा, नौ डी होगा। मान के चलिए अगर आपको ए पंद्रह निकालना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर ए वन लिख देंगे, ए वन हर जगह पर आपको लिखना है, तो पंद्रह में एक घटा दीजिए तो कितना होगा, चौदह डी। तो आपको बस सिंपल इसी तरह से लिखना है। अगर मान के चलिए कि अगर आपको एक सौवां पद निकालना है, ए एक सौ निकालना है, तो पहले तो आप ए वन लिखेंगे और एक सौ में अगर एक घटा देंगे तो क्या होगा, निन्यानवे डी होगा। बस कितना सिंपल सा फंडा है सर। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। ए वन है, ए वन का मान कितना है, दस है, तो दस लिखेंगे, जोड़ ए वन लिखा रहे चाहे ए लिखा रहे, इसका मतलब वही होता है। तो ए वन का मान दस है, दो का दो और डी का मान कितना है, दस है, ठीक है। तो दस का दस जोड़ दस दूने बीस, तो बीस और दस कितना हो जाएगा, तीस। तो इसका सही आंसर कितना होगा, तीस होगा। तीस है कहाँ है, ये हो गया इसका आंसर। क्लियर है, समझ में आया कि नहीं आया? आप कोई भी पद को एकदम बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं अगर आपके पास पहला पद और सार्व अंतर अगर दिया हुआ हो तो। क्लियर है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ। मैं जब आपको त्रिकोणमिति पढ़ा रहा था तो ये सब के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से बताया था और मैंने आपको वहां पर साफ साफ बताया था कि जब भी इस तरह का बटे में अगर आपका रहे, ठीक है, बटे में अगर रहता तो आप हमेशा इसका आंसर एक होगा, और अगर माइनस में रहेगा तो इसका आंसर हमेशा जीरो होगा। बात समझ में आया कि अगर बटे में रहेगा तो इसका आंसर हमेशा एक होगा, मतलब इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आएगा आपको बनाने का भी जरूरत नहीं है। और अगर घटाव में रहेगा यानी कि माइनस में रहेगा तो इसका आंसर हमेशा जीरो होगा। इस बात को आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। कैसे होता है इस चीज़ को अभी देखेंगे, ऐसा बात नहीं है कि जैसे मैं बता रहा हूँ आप रट लेंगे, नहीं, हम लोग सीखेंगे भी कैसे होता है। लेकिन आप इस चीज़ को मन में रखिएगा याद कि जब भी बटे में इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा आंसर आएगा एक, और अगर घटाव में रहेगा तो उसका आंसर आएगा जीरो। ठीक है, चलिए देख लेते हैं इसका आंसर किस तरह से निकालेंगे। जैसे देखिए एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है कि tan 90 डिग्री माइनस ए बराबर होता है कॉट ए, और एक होता है कॉट 90 डिग्री माइनस ए बराबर होता है टेन ए। क्लियर है? हमारे पास क्वेश्चन है कि टेन 26 डिग्री बटे कॉट चौंसठ डिग्री, या तो आप ऊपर वाले को बदलिए या फिर नीचे वाले को, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको बदलना किसे है। चलिए मान के चलिए कि अगर हम लोग ऊपर वाले को बदलते हैं तो ये देखिए ये फॉर्मूला है टेन ए का, मतलब ये वाला फॉर्मूला है टेन ए का, और टेन ए का फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं, टेन ए के बदले क्या लिख सकते हैं, कॉट नब्बे माइनस ए, तो लिखेंगे कॉट नब्बे माइनस ए का काम कौन कर रहा है, तो छब्बीस डिग्री, यहाँ पर क्या लिखेंगे छब्बीस डिग्री बटे क्या हो जाएगा कॉट चौंसठ डिग्री। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखेंगे कॉट नब्बे डिग्री में छब्बीस डिग्री जाएगा तो बचेगा क्या चौंसठ डिग्री, और नीचे भी हमारा क्या कॉट चौंसठ डिग्री, तो काट के आंसर क्या देने वाला है, एक ही तो आने वाला है ना, बस तो यही तो फंडा है। समझ में आया कि नहीं आया? हमेशा एक ही आएगा। आप चाहे तो ये नीचे वाला जो है ना इसको भी आप बदल सकते हैं। जब नीचे वाले बदलेंगे आपका टेन में आ जाएगा, तो टेन नब्बे माइनस ए करेंगे तो टेन नब्बे माइनस चौंसठ करेंगे तो टेन छब्बीस डिग्री, तो ऊपर में टेन छब्बीस नीचे में टेन छब्बीस खत्म हो जाएगा। मतलब इस टाइप का जब भी आपको क्वेश्चन बट्टे में अगर मिल जाए तो आपको आंसर एक लिखना है, और अगर घटाओ यानी कि माइनस में आएगा तो हमेशा आपको क्या लिखना है, जीरो लिखना है। कहानी खत्म। आपको बनाने का भी जरूरत नहीं है कि बनाएंगे, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं क्या है। एक फॉर्मूला होता है कि सेक 90 डिग्री माइनस ए, तो सेक 90 डिग्री माइनस ए का फॉर्मूला होता है कॉसेक ए। देखिए आप इसको याद रख लीजिएगा कि साइन और देखिए यहाँ पर साइन और कॉस का रिलेशन होता है, ठीक है, सेक और कॉसेक का रिलेशन होता है, और टेन और कॉट का रिलेशन होता है। नहीं समझ में आया, मैं आपको समझा देता हूं, देखिए ध्यान से कि अगर आपका फॉर्मूला रहे कि साइन 90 डिग्री माइनस ए, तो इसको हम लोग बोलेंगे क्या होगा कॉस ए, और अगर आपका रहे कॉस 90 डिग्री माइनस ए तो ये होगा आपका साइन ए। क्लियर है?
यही हुआ साइन और कॉस में रिलेशन। अगर सेक रहे आपका सेक, तो सेक 90 डिग्री माइनस ए रहे तो इसके लिए हम लोग बोलेंगे क्या होगा, इसका कॉसेक ए होगा। और अगर आपका क्या रहे, कॉसेक 90 डिग्री माइनस ए रहे तो इसके लिए बोलेंगे क्या होगा, इसके लिए क्या बोलेंगे क्या होगा, सेक ए होगा, सेक ए होगा। उसी प्रकार टेन और कॉट में रिलेशन है कि टेन नब्बे डिग्री माइनस ए रहे तो क्या होगा, इसका कॉट ए होगा, और कॉट नब्बे डिग्री माइनस ए रहेगा तो टेन ए होगा। बस ये सिंपल सा आपको रिलेशन याद रखना है, बहुत ही सिंपल सा फंडा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप एकदम बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। तो इसका सही आंसर देखिए, कुछ आपको याद नहीं रखना है, इसमें भी आपका सेक है लास्ट में, इसमें भी आपका सेक है, एक आपका याद हो गया। इसमें देखिए आपका टेन वाला है, मतलब ये भी टी वाला है आपका और ये भी टी वाला है, दो तो याद हो गया। अब जो बच गया वो एक कैटेगरी में चल गया। देखिए ट्रिकी कंसेप्ट में आपको बता दे रहा हूं, यहां पर आपका सेक वाला है, यहां पर भी आपका सेक वाला है, तो ये एक कैटेगरी में चल गया। यहां पर देखिए ये टी वाला है और ये भी हमारा टी वाला है, तो ये एक कैटेगरी में चल गया, और जो दो बच गया वो एक अलग कैटेगरी में चल गया। समझ में आया कि नहीं आया? तो इस प्रकार से आप इसको याद रख सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये तो बच्चा बच्चा जानता है, एकदम छोटा से पढ़ते हुए आता है कि मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, coordinate of origin. Coordinate of origin, origin का कोऑर्डिनेट क्या होता है सर, जीरो जीरो होता है। मतलब मूल बिंदु जो होता है ना, मूल बिंदु यहाँ पर ये, यहाँ पर एक्स का मान भी जीरो होता है और वाई का मान भी क्या होता है, जीरो होता है। ये मतलब हर एक बच्चे को पता है, और अगर ये आपको पता नहीं है तो आप math मतलब आप बेकार पढ़िए, मतलब math को आपको कुछ आता नहीं है, ये सबको पता होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं सर। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है, देखिए दो बिंदु है, यहाँ पर एक बिंदु है, यहाँ पर एक बिंदु है, को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु है, और मध्य बिंदु का एक फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला होता है, जैसे कि मान के चलिए हमारे पास ए कोई एक पॉइंट है, बी कोई एक पॉइंट है, इसका निर्देशांक मान के चलिए एक्स वन वाई वन है, इसका निर्देशांक एक्स टू वाई टू है, तो जो मिडिल पॉइंट होगा नहीं, मान के चलिए मिडिल पॉइंट पी है, तो पी का जो निर्देशांक होगा एक्स कॉमा वाई, या फिर मध्य बिंदु का जो निर्देशांक होगा इसको आप क्या लिखेंगे, देखिए ये x1 और x2 का आपको जोड़ देना है, x1 जोड़ x2 और दो से आपको भागा दे देना है, फिर y1 और y2 को जोड़ दीजिए और दो से आप भागा दे दीजिए। क्लियर है? तो यहाँ पर अगर देखा जाए, यहाँ पर अगर हम लोग देखें ध्यान से देखिए क्या कर सकते हैं इस चीज़ को अभी हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए, देखिए ये हमारा x1 है, ये y1 है, ये x2 है, ये y2 है, मतलब ये माइनस तीन और माइनस तीन और ये सात है, इस दोनों को जोड़ देंगे, माइनस तीन जोड़ सात बटे दो कर देंगे। अब ये जो यहाँ पर ये जो चार है और ये जो आठ है, ये दोनों को जोड़ के क्या कर देंगे, दो से भाग दे देंगे। सिंपल सा फंडा हमको लगाना है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए माइनस तीन प्लस सात, यहाँ से आएगा चार बटा दो, और यहाँ से चार और आठ बारह, तो बारह बटा दो काट देंगे तो दो के दो, दो छः के बारह, यहाँ पे दो के दो, तो दो दूनी चार, तो एक आया हमारा दो और एक आया छः, तो दो कॉमा छः इसका आंसर, यानी ये जो ऑप्शन नंबर डी है इसका ये रहेगा सही आंसर। क्लियर है, समझ में आया? आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन को बनाते हैं, और ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ये त्रिभुज के एक परिमेय साइड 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 समरूपता से बनेगा। तो देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है कि त्रिभुज एबीसी एवं त्रिभुज डीईएफ इस प्रकार है कि, बात समझिए, मतलब यहां पर हमें दो त्रिभुज दिया गया है, एक त्रिभुज है हमारे पास ए बी सी, क्लियर है। और एक त्रिभुज है हमारे पास डी ई एफ, यहाँ पर हम लोग बनाते हैं डी ई एफ। देखिए ये जो त्रिभुज है इसमें दिया गया कि ए बी बटा डी ई, मतलब ये जो ए बी भुजा है और ये डी ई भुजा मतलब क्या है, ए बी बटा डी ई है, इस प्रकार से, क्लियर है। ये जो बी सी भुजा है ना और ये ई एफ मतलब इस प्रकार से है, मतलब बी सी बटा क्या है, ई एफ है, क्लियर है। और यहाँ पर ये जो ए सी भुजा है या डी एफ, यहाँ पर क्या है, ए सी बटा डी एफ, क्लियर है। अगर इस प्रकार से होता है ना, इस प्रकार से अगर होता है तो आप याद रखिएगा यहाँ पर ये जो समरूपता का ये जो प्रॉपर्टी है, तो यहाँ पर जो कोण होंगे, कोण कोण भी बराबर होंगे, मतलब ये जो कोण होगा या इसके बराबर होगा, मतलब कोण ए बराबर क्या हो जाएगा, कोण डी हो जाएगा। यहाँ पर ये जो कोण बी है ना, ये कोण ई के बराबर हो जाएगा, तो कोण बी बराबर क्या हो जाएगा, कोण ई हो जाएगा, क्लियर है। और यहाँ पर ये जो कोण सी होगा यह कोण एफ के बराबर हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, कोण सी बराबर कोण एफ, क्लियर है। इसको मैं दो दे देता हूं, तो इधर भी मैं दो दे देता हूं, इधर मैं तीन दो दे देता हूं, तीन दो दे देता हूं, तो इधर भी मैं तीन दो दे देता हूं, तो आपको समझ में आएगा अच्छे तरीके से। क्लियर है, समझ में आया। अब जैसे ही हमें यहाँ पर निकालने के लिए क्या कहा गया कि कोण एफ का मान ज्ञात करना है आपको, मतलब ये वाला कोण निकालना है, तो ये वाला कोण हमें निकालना है, तो खैर कोई दिक्कत नहीं है, निकालेंगे। मान के चलिए अगर हम लोग कोण सी निकाल देते हैं तो कोण सी क्या है, कोण एफ के ही तो बराबर है, तो कोण सी निकाल देने से ही मेरा काम बन जाएगा। तो चलिए त्रिभुज एबीसी में बात करते हैं। तो देखिए कोण ए, कोण ए हमें दिया गया है, ठीक है, एक सेकंड रुक जाइए, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पर कोण ए हमें कितना दिया गया है, चालीस, तो कोण ए की जगह पर चालीस लिख देते हैं, ठीक है। कोण बी दिया गया है कितना, अस्सी, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, अस्सी। और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो ये चालीस हुआ, ये अस्सी हुआ, तो चालीस और अस्सी कितना हो गया, देख लीजिए, ये हो गया एक सौ बीस, तो बचा कितना, एक सौ अस्सी होने में और कितना चाहिए हमको, साठ चाहिए, मतलब साठ। ये जो कोण सी होगा इसका मान कितना होगा, साठ डिग्री होगा। और अगर कोण सी साठ डिग्री होता है तो कोण एफ भी कितना होगा, साठ डिग्री ही होगा, मतलब इसका आंसर कितना हो जाएगा, साठ डिग्री। देखिए सिंपल सा कहानी है, उतना आपको कुछ भी टेंशन लेने का बात नहीं है, आप सिंपल से याद रखिए कि अगर इस प्रकार से दिया हुआ रहे ना, अगर इस प्रकार से दिया हुआ रहे और हमारे पास जैसे यहाँ पर दो त्रिभुज है, तो ये जैसे कि ए बी और सी है, ये हमारे पास डी ई और एफ है, तो ये जो कोण होगा ये भी उतना ही होगा, ये जो कोण होगा ये भी उतना ही होगा, और ये जो कोण होगा इधर वाला हमारा उतना ही होगा। तो ये कोण हमारे पास चालीस है, ये कोण अस्सी है, तो चालीस और अस्सी एक सौ बीस हुआ, तो बचा कितना, साठ, तो ये साठ होगा। और अगर ये साठ होता तो ये भी कितना होगा, साठ ही होगा। बस कहानी खत्म। समझ में आया कि नहीं आया? तो इस प्रकार से आपको इस क्वेश्चन को बनाना था, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए क्या है कि समद्विबाहु समकोण त्रिभुज एबीसी का कोण बी समकोण है। कैसा त्रिभुज है, समद्विबाहु भी है और समकोण भी है, मतलब कुछ इस प्रकार से हमारा ये त्रिभुज है, मतलब समकोण भी है और समद्विबाहु भी है, मतलब ये हमने समकोण ले लिया, कोण भी हमारे पास क्या है, समकोण है। और अभी हम लोग मान के चलते हैं कि ये वाला जो भुजा है और ये वाला भुजा क्या है, दो भुजा बराबर है, क्योंकि समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु मतलब क्या होता है, जिसका दो भुजा समान हो उससे हम लोग समद्विबाहु कहते हैं। तो अभी फिलहाल अभी हम लोग मान के चलते हैं कि ये वाला भुजा और ये वाला भुजा बराबर है।
इसको भी हम लोग इस त्रिभुज को पहले हम लोग कंप्लीट करते हैं। देखिए आपको यहाँ पर बी, बी आपको यहीं पर देना है क्योंकि समकोण आपका बी है। उसके बाद ए आपको जहाँ देना है आप दे सकते हैं और सी आपको जहाँ देना है आप दे सकते हैं, इससे कोई मतलब नहीं है। तो हमने यहाँ पर ए दे दिया, यहाँ पर सी दे दिया। आप चाहे तो यहाँ पर भी ए दे सकते हैं, यहाँ पर सी दे सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया कि बी सी चार सेंटीमीटर है, मतलब बी और सी, ये जो बी सी लाइन है ये कितना है, चार है। अगर ये वाला चार है तो ये वाला भी कितना होगा, चार ही होगा। और यहाँ पर हम लोग पाइथागोरस का प्रमेय लगा सकते हैं। देखिए ये हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है या हाइपोटेनस होता है और ये हमारा बेस होता है, यानी ये कर्ण है, ये लंब है, ये आधार है, होता है कि नहीं। और पाइथागोरस का प्रमेय क्या होता है कि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर P का मान चार है और B का भी मान चार है, तो ये हो जाएगा चार का स्क्वायर जोड़ चार का स्क्वायर। इसको कैसे लिखेंगे सर, यहाँ पर देखिए चार का स्क्वायर सोलह, यहाँ पर भी चार का स्क्वायर सोलह, तो एक सोलह एक सोलह, मतलब सोलह सोलह कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस लिख सकते हैं। और बत्तीस को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर कैसे लिखेंगे, देखिए बत्तीस को क्या लिखेंगे, दो गुने सोलह, बत्तीस को लिख सकते हैं दो गुने सोलह। इधर हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, दो गुने सोलह आया। अब देखिए दो का तो वर्गमूल नहीं होता लेकिन सोलह का वर्गमूल होता है चार, और दो को जो है इसको रूट के अंदर ही रहने देते हैं रूट दो। तो इसका आंसर क्या आया, चार रूट दो। चार रूट दो है क्या, हाँ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चार रूट दो। क्लियर है, समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, खाली आपको यहाँ पर पाइथागोरस का प्रमेय लगा देना है, क्वेश्चन आपका बन गया। अगर आपको यहाँ पर थोड़ा सा नहीं समझ में आया है, देखिए मैं आपको सिंपल तरीके से बताता हूँ। जैसे कि हमारे पास रूट बत्तीस आया है और यहाँ से आप नहीं समझ पा रहे तो रूट बत्तीस को आप तोड़ दीजिए, मतलब बत्तीस को आप तोड़ दीजिए, दो का बड़ा सोलह खाएगा, फिर दो का बड़ा आठ होगा, फिर दो का बड़ा चार होगा, फिर दो का बड़ा दो होगा, फिर दो का बड़ा एक होगा, यानी एक दो तीन चार पाँच, पाँच तो दो हो गया, एक दो तीन चार पाँच। क्लियर है। अब एक जोड़ा में से एक तो बाहर, एक जोड़ा में से एक तो बाहर, और ये इसका जोड़ा नहीं मिला तो इसको अंदर में ही रख दीजिए, तो दो गुना दो चार, चार रूट दो। आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है, समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है। जैसे कि मान के चलिए वृत्त है, ठीक है, तो कोई भी मतलब जैसे यहाँ पर एक पॉइंट लिया हमने, यहाँ पर एक पॉइंट लिया, तो इन दोनों को मिला देंगे, इसी को जीवा कहते हैं। मतलब ये जीवा होगा आपका, ये जीवा होगा, ये जीवा होगा, मतलब बहुत बहुत सारा जीवा हम लोग यहाँ पर बना सकते हैं। तो क्वेश्चन हमें यहाँ पर क्या पूछा गया कि वृत्त का सबसे बड़ा जीवा कौन सा होगा। तो देखिए जैसे ये हमारा वृत्त हो गया, तो वृत्त में ये जो हमारे जैसे केंद्र होता है तो यहीं पर सबसे ज्यादा डिस्टेंस होता है, यहीं पर, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं व्यास, यानी कि डायमीटर जिसे हम लोग बोलते हैं। तो वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होगी क्या होगी, तो व्यास यानी कि डायमीटर। क्लियर है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारे पास जो अगला क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। किसी वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो इसकी परिधि होगी। देखिए वृत्त का व्यास यानी डी बराबर कितना दिया है, चौदह दिया है, तो आर निकालेंगे, आर बराबर क्या होता है, डी बटा दो होता है, यानी कि चौदह बटे दो, तो दो के दो, दो सत्ते चौदह, यानी आंसर कितना आएगा यहाँ से सात सेंटीमीटर आया। क्लियर है। वृत्त की परिधि निकालना है तो परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. परिधि क्या होता है, इसका सूत्र होता है टू पाई आर. तो टू का टू, पाई का मान बाईस बटे सात और आर का मान कितना आया है, सात आया है। तो यहाँ से सात सात कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बाईस दूनी क्या बचेगा, चौवालीस, तो चौवालीस सेंटीमीटर इसका आंसर। तो ये जो चौवालीस सेंटीमीटर है ये रहा इसका आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है जो आपको समझ में नहीं आएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं सर, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या यानी आर बराबर दिया है सात सेंटीमीटर, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकालना है। तो अर्धवृत्त का जो क्षेत्रफल होता है, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, देखिए अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त के क्षेत्रफल का आधा। तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर और इसका आधा मतलब क्या, दो से भाग दे देना है, आधा मतलब वही होता है। तो पाई का मान कितना होता है बाईस बटे सात, और आर स्क्वायर है, आर मतलब क्या सात, सात का स्क्वायर, सात का स्क्वायर मतलब सात के टो है दो ठो है, यानी सात गुने सात, और यहाँ पर नीचे हमारे क्या है दो है, तो यहाँ से सात और ये सात कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचा क्या बाईस गुने सात, नीचे हमारा दो है तो दो के दो, ग्यारह दूने बाईस, तो ग्यारह सत्तर कितना हो जाएगा सतहत्तर हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना होगा सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो सतहत्तर है इसका रहा सही आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, सात सेंटीमीटर त्रिज्या यानी आर कितना है सात सेंटीमीटर है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, और लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल कितना दिया है चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर, और हमें यहां पर निकालने के लिए क्या कहा गया है दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, और जो दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल होता है ना, इसका एक फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला होता है कि जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है ना, वृत्त का क्षेत्रफल, जब वृत्त के क्षेत्रफल में हम लोग ये लघु वृत्तखंड के क्षेत्रफल को घटा देते हैं तब हमें दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल प्राप्त होता है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। क्लियर है? तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा पाई आर स्क्वायर होगा माइनस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ये तो हमें दिया हुआ ही है, कितना है सर चौदह है, तो चौदह हमने लिख दिया, चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर आप लिख सकते हैं, या फिर अभी सिंपल सा चौदह लिखिए ना, फिर बाद में हम लोग सेंटीमीटर स्क्वायर ऐड कर देंगे। पाई, पाई कितना है तो पाई बाईस बटा सात है, क्लियर है। और आर स्क्वायर, आर का मान है सात, स्क्वायर मतलब क्या दो बार, यानी सात को दो बार लिखिए, सात गुना सात माइनस क्या होगा चौदह हो जाएगा, यहाँ से सात, यहाँ से सात कट गया, बाईस गुना सात करेंगे तो क्या होगा सात गुने चौदह के चार, हाथ में रहा एक, सात गुने चौदह एक पंद्रह, यानी कि एक सौ चौवन, एक सौ चौवन माइनस क्या हो जाएगा चौदह हो जाएगा, घटा लेते हैं तो चार में चार जाएगा जीरो और पंद्रह में एक जाएगा तो बचेगा क्या चौदह, तो कितना आया एक सौ चालीस, तो एक सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर। ये जो ऑप्शन नंबर ए है ये रहा इसका आंसर। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको अच्छे से लिखिए समझिए, खाली आपको ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है बस, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए सर क्या है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। यहां पर हमें कुछ डाटा दिया गया है, इसका हमें क्या करना है बहुलक निकालना है। यहां पर जो भी आंकड़ा है हमें यहां पर इसका हमें क्या करना है बहुलक निकालना है। तो बहुलक कैसे निकालेंगे देखिए, बहुलक क्या होता है जो सबसे ज्यादा बार आया है, तो देख लेते हैं यहाँ पर जो ऑप्शन है इस चीज से बात करते हैं। सात, सात का बात किया जाए सात के बार आया है एक बार दो बार, कोई दिक्कत नहीं दो बार लिखेंगे। आठ के बार आया है तो आठ यहाँ से एक बार, यहाँ से एक बार दो बार, क्लियर है। नौ के बार आया है तो यहाँ से एक बार, यहाँ से एक बार दो बार और यहाँ से एक बार तीन बार, तो तीन लिखेंगे। तीन के बार आया है तो तीन यहाँ पर एक ही बार आया है, तो सबसे अधिक बार कौन आया है नौ आया है ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब जो सबसे ज्यादा बार आएगा वही होगा हमारा आंसर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है, एक पासा फेंकने पर पांच आने की प्रायिकता है। कोई एक पासा है इसको हम लोग फेंक रहे हैं तो पांच के बार आएगा, ये आपको यहां पर बताना है। तो देखिए बच्चों बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है।
जो पासा होता है, पासा में हमारा एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार होता है, पांच होता है, छह होता है, यानी टोटल में अगर कितना यहाँ पर रिजल्ट है तो छह रिजल्ट है। क्लियर है। अब पांच पाने की प्रायिकता, देखिए पांच इसमें केट होता है, पांच केट होता है, पांच हमारा एक होता है। तो जो प्रायिकता का फॉर्मूला होता है ना कि जो हमें निकालने दिया जाता है उसको हम लोग ऊपर में लिखते हैं और जो टोटल होता है उसको नीचे लिखते हैं। तो टोटल केट है छह है तो छह को ऊपर नीचे लिखेंगे, मतलब जो टोटल होगा उसको नीचे लिखेंगे और जो निकालने देगा उसको ऊपर। तो यहाँ पर पांच पाने की प्रायिकता है तो पांच के बार पा रहे हैं, एक बार पा रहे हैं तो एक होगा ऊपर में, तो इसका आंसर हो जाएगा एक बटा छह। क्लियर है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 क्या है कि छह बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार निकालना है। छह बटा पंद्रह, जैसे कि मैंने आपको बताया था कंसेप्ट की जो नीचे होगा ना नीचे, या तो सिर्फ और सिर्फ ये हमारा दो के पावर में कुछ होना चाहिए, या फिर ये तो हमारा पांच के पावर में होना चाहिए, या फिर दो गुने पांच के पावर में कुछ होना चाहिए, तभी जाके हम लोग इसको क्या बोलेंगे, शांत बोलेंगे। और देखिए जब आप क्वेश्चन को बनाएंगे ना तब सबसे पहले तो आप इसको काट लीजिए, अगर कटेगा तो काट लीजिए, नहीं तो आप गलत कर देंगे। कैसे गलत करेंगे देखिए मैं आपको समझाता हूं आप किस प्रकार से गलत कर देंगे। जैसे मान के चलिए अगर आप इसको नहीं काटते हैं, चलिए पहले मैं आपको सही बताता हूं, जो सही जो एक्चुअल में जिस प्रकार से बनेगा इस चीज को पहले मैं आपको समझाता हूं कि आप सही इसका जो सही आंसर होगा किस प्रकार से होगा। पहले तो अब मैं आपने आपसे क्या कहा था कि आपको ये यहाँ पर अगर ये क्वेश्चन अगर कटता है तो आप काट लीजिए, कटेगा देखिए तीन का पड़ा में तीन दूनी छः और तीन पच्चे पंद्रह, बचा क्या सर दो बटा पाँच, और नीचे देखिए हमारा सिर्फ और सिर्फ पाँच के पावर में है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपसे क्या कहा था नीचे आपका या तो दो के पावर का होना चाहिए या फिर पाँच के पावर में होना चाहिए या फिर दो गुनी पाँच के पावर में होना चाहिए, तो वो शांत होता है। तो ये पाँच के पावर में आ गया, मतलब ये क्या है, शांत है, ये क्या है, शांत है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये जो शांत है इसको आपको यहां पर भर देना है शांत। लेकिन अब जो बच्चे यहां पर गलत करने वाले हैं इसको ध्यान से समझिए। जैसे छह बटा पंद्रह है, कोई कोई बच्चे इसको नहीं काटेगा, कोई कोई बच्चे इसको काटेगा ही नहीं, डायरेक्ट क्या करेगा पंद्रह लिखेगा, इसको ऐसे करेगा तीन पच्चे पंद्रह कर लेगा, छह बटा तीन गुना पांच। अब वो देखेगा कि सर हमको बताए थे कि नीचे हमारा क्या होना चाहिए, दो के पावर में कुछ होना चाहिए गुने पांच के पावर में कुछ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर पांच के तो पावर में है, लेकिन यहाँ पर दो के पावर में नहीं आकर तीन के तीन वाला आ गया है, तो तो बोल देगा सर ये तो हमारा अशांत होगा। लेकिन बच्चों ऐसा नहीं है, पहले अगर कटेगा तो काट लीजिएगा, नहीं तो आपका ही नंबर कट जाएगा, ठीक है। पहले कटेगा तो काट लीजिएगा, नहीं तो आपका नंबर कटा जाएगा यहाँ से। इसलिए आप सोच समझ कर और अच्छे से बनाएंगे, पहले देख लीजिए कि कटता है तो काटिए, फिर आप आगे बढ़िए। एक्चुअल में ये क्वेश्चन शांत है, लेकिन इस आधार से बनाएंगे तो आपको अशांत मिल जाएगा। खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, समझ गए हैं ना, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 क्या है कि एक्स और वाई चरों वाला व्यापक रैखिक समीकरण का रूप होता है, यानी जो लीनियर इक्वेशन होता है ना, रैखिक समीकरण होता है, वो किस फॉर्म में होता है, तो ये हमेशा इसी फॉर्म में होता है, यानी A X plus B Y plus C बराबर जीरो, इस फॉर्म में जो होता है इसी को हम लोग बोलते हैं लीनियर इक्वेशन, यानी कि रैखिक समीकरण। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए क्या है कि B square minus four A C को द्विघात समीकरण A X square plus B X plus C बराबर जीरो का डैश कहते हैं। क्या कहते हैं, ये जो B square minus four A C होता है ना, इसको हम लोग क्या कहते हैं सर, याद कीजिए डी कहते हैं। डी बराबर क्या, बड़ा का डी लिखा जाता है डी। तो डी बराबर क्या होता है, B square minus four A C होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, विभक्तर कहते हैं, यानी कि डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, विभक्तर। तो इसका जो सही आंसर होगा विभक्तर। बात समझ में आया। और अगर मान के चलिए मूल, मूल अगर हम जैसे मूल, मूल किसको कहते हैं, मूल, तो ये इसका फॉर्मूला होता है एक्स बराबर minus B plus minus root under D बटा टू ए, या फिर एक्स बराबर minus B plus minus root under B square minus four A C बटा टू ए। इसको हम लोग मूल कहते हैं सर, इसको हम लोग क्या कहते हैं, मूल कहते हैं। और ये जो है ना B square minus four A C, इसको हम लोग क्या कहते हैं, विभक्तर कहते हैं। तो इसको आपको यहाँ पर क्या लिखना है, विभक्तर लिखना है, विभक्तर इस प्रकार से लिख दीजिए, कहानी खत्म। समझ में आया। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्या है अगला question. Question number 24, sine A का व्युत्क्रम है, मतलब रेसिप्रोकल, यानी देखिए जैसे साइन ए है हमारा, इसके नीचे कुछ नहीं, क्या एक है, इसका रेसिप्रोकल मतलब इसको उल्टा उल्टा दीजिए, मतलब इसको उल, उल्टा कर दीजिए, एक ऊपर चल जाएगा और साइन ए नीचे आ जाएगा, इसी को बोलते हैं रेसिप्रोकल। और रेसिप्रोकल में क्या होगा, देखिए हम लोग जानते हैं कि साइन का उल्टा क्या होता है, तो कॉसेक होता है, कॉसेक। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, कॉसेक ए। क्लियर है, समझ में आया, सिंपल सा कहानी है। इसको देखिए क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। जैसे कि मान के चलिए कोई आपके पास एक निर्देशांक है एक्स कॉमा वाई, ठीक है, कोई एक पी बिंदु है जिसका निर्देशांक है एक्स कॉमा वाई। अगर आपको चलना है एक्स अक्ष से दूरी, एक्स अक्ष से दूरी, अगर कभी भी अगर आपको एक्स अक्ष से दूरी पूछा जाएगा तो यहाँ पर ये जो वाई कोऑर्डिनेट रहेगा यही होगा आपका आंसर। मतलब एक्स अक्ष का बात करेगा तो वाई वाला आंसर होगा, और अगर वाई अक्ष से बात किया जाएगा, वाई अक्ष से दूरी अगर पूछा जाएगा तो इसका आंसर हो जाएगा एक्स। क्लियर है, मतलब एक्स का बात किया जाएगा तो वाई आंसर होगा, वाई का बात किया जाएगा तो एक्स। लेकिन यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन है ना, यहाँ पर ऑप्शन में थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पर सेवन दे दिया है, अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान के चलिए अगर यहाँ पर वाई अक्ष पूछता ना, वाई अक्ष पूछता ना, तब यहाँ पर सेवन ऑप्शन में नहीं होना चाहिए था। क्यों नहीं होना चाहिए था, क्योंकि मैं आपको समझाता हूँ, देखिए ध्यान से। यहाँ पर दो और पांच है हमारे पास, यहाँ पर क्वेश्चन में दो और पांच है, ये हमारा एक्स वाला होता है और ये हमारा वाई वाला होता है, और हमें चलना है एक्स अक्ष से दूरी हमें ज्ञात करना है। तो एक्स अक्ष से दूरी ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो वाई वाला है उसको आंसर, मतलब ये वाई वाला क्या है पांच है, तो यहाँ पर पांच आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा, पांच। बस कहानी खत्म, समझ में आया। लेकिन अगर मान के चलिए अगर आपको यहीं पर पूछ देता कि वाई अक्ष से दूरी, तो अगर वाई अक्ष से दूरी पूछता तो हमारा एक्स वाला होता, मतलब ये तब उस, उस केस में कितना आंसर होता, टू होता। खैर उस केस का तो बात यहाँ पर नहीं हुआ है, छोड़िए, अभी हम लोग ऑप्शन को गलत तो बोल नहीं सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है, ऑप्शन को गलत नहीं बोल सकते हैं इस क्वेश्चन के आधार से। मतलब एक्स अक्ष में हमें एक्स अक्ष से दूरी निकालना है, जब एक्स अक्ष से दूरी निकालना होगा तो वाई वाला का आंसर लिखिएगा, और वाई वाला का दूरी अगर पूछेगा तो एक्स वाला आंसर लिखना है। तो यहाँ पर एक्स अक्ष से पूछा है, पूछा है तो ये जो वाई वाला है ये आंसर हो जाएगा, यानी पांच जो है ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आया, दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 क्या है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि सभी वर्ग होते हैं, समरूप होते हैं या फिर सर्वांगसम होते हैं। देखिए सर्वांगसम मतलब क्या होता है कि सर्व अंग समान, जिसका टोटल टोटल अंग समान होगा। जैसे हमारा जो दो हाथ है, हमारा जो दो हाथ है, ठीक है, जो भी दो हाथ है हमारा इस प्रकार से, जो भी दो हाथ है, दोनों हाथ हमारा क्या है, सेम टू सेम है, मतलब दोनों हाथ क्या है, सेम टू सेम है, मतलब एक हाथ के ऊपर में अगर दूसरा हाथ रखेंगे तो एक हाथ दूसरे हाथ को पूरा पूरी ढक लेता है, इसी को सर्वांगसम बोलते हैं। यानी क्या है कि सर्व अंग समान है, जिसका सर्व अंग समान होगा उसी को सर्वांगसम बोलेंगे। अब देखिए बच्चों, जैसे अगर मान के चलिए हम लोग दो वर्ग लेते हैं, ठीक है, क्लियर है कहानी, एक वर्ग हमने इस प्रकार से ले लिया और एक वर्ग हमने इस प्रकार से ले लिया, ठीक है, ये भी वर्ग है और ये भी हमारा क्या है, वर्ग है, क्लियर है। अब क्या ये वर्ग इस वर्ग को पूरा पूरी ढक पाएगा, नहीं ढक पाएगा। देखिए जैसे ये पूरा बड़का जैसा वर्ग था, इसके ऊपर में छोटका जैसा वर्ग रखेंगे तो ये पूरा पूरा कहाँ ढक रहा है, इतना एरिया तो दिख रहा है ना, इतना एरिया तो दिख रहा है, मतलब ये सर्वांगसम नहीं होगा। सर्वांगसम नहीं होगा मतलब क्या होगा, समरूप होगा, मतलब समरूप मतलब क्या, समान रूप, मतलब ये जिस तरह से देखने में है ये भी उसी तरह से देखने में होना चाहिए बस। मतलब ये अगर वर्ग टाइप का है तो ये भी वर्ग टाइप का होगा तो इसे समरूप बोलेंगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा, समरूप होगा। सर्वांगसम तो होगा नहीं क्योंकि सर्वांग समान नहीं। सभी वर्ग का बात किया गया है, सभी वर्ग मतलब दुनिया का जितना भी वर्ग है, दुनिया का जितना भी स्क्वायर्स है, सारे स्क्वायर्स का यहाँ पर बात हो रहा है, क्लियर है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, समरूप होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं क्या है कि एक वृत्त की यहाँ पर डैश है, स्पर्श रेखाएं हो सकती है, एक स्पर्श रेखाएं होगी या फिर अनंत। जैसे कि एक वृत्त है, ठीक है, वृत्त है, अब जो वृत्त में जो टच करके जो जाता है ना जो रेखा, उसी को हम लोग स्पर्श रेखा कहते हैं। तो देखिए आप यहाँ पर स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, यहाँ पर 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 खींच सकते हैं, यहाँ पर, मतलब यहाँ पर अनंत स्पर्श रेखा खींचा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अनंत होगा। क्लियर है। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 28, आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल है। देखिए यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल निकालना है तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो बस कहानी खत्म। यहाँ पर त्रिज्या आर दिया है ना, तो यहाँ पर आर होगा। कभी कभार क्या करता है कि बड़ा हाथ का आर दिया जाता है। जब बड़ा हाथ का आर दिया जाएगा तो आप यहाँ पर ये जो त्रिज्या होगा यहाँ पर आप बड़ा हाथ का आर लिखेंगे, कुछ इस प्रकार से लिखेंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है। कभी कभार यहाँ पर ये त्रिज्या के जगह पर व्यास दिया जाता है, डी व्यास वाले, ऐसा लिखा जाएगा। तो ये सब क्वेश्चन मैं आपको और आगे बताऊंगा जब मैं वृत्त चैप्टर पढ़ाऊंगा ना, सर्वांगेश वाला जब मैं आपको कराऊंगा या फिर जब मैं आपको बताऊंगा तो वहां पर मैं आपको हर एक चीज को बता दूंगा अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है कि यहाँ पर कुछ, यहाँ पर देखिए हमें कुछ डाटा दिया गया है और इसका यहाँ पर माध्य भी दिया है छह, तो हमें एक्स का मान ज्ञात करना है। माध्य का फॉर्मूला क्या होता है कि सबको जोड़ दीजिए पहला बात, तो चलिए सबको जोड़ देते हैं। क्या है हमारे पास, यहाँ पर क्या है, तीन जोड़ चार जोड़ पांच जोड़ सत्रह जोड़ एक्स बटे क्या लिखते हैं, के तो है टोटल एक दो तीन चार पांच, पांच तो है तो पांच लिखेंगे। और ये क्या है, ये माध्य का सूत्र हो रहा है और माध्य कितना दिया है यहाँ पर, छह दिया है, तो क्या लिख देंगे, छह लिख देंगे। क्लियर है। अब इसको अगर हम लोग जोड़ते हैं तो जोड़ते हैं तो क्या मिलेगा, देखिए इसको जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, तीन और चार सात, सात पच्चीस बारह, बारह और सत्रह कितना होगा, देखिए बारह और सत्रह कितना होगा, तो दो और सात नौ और यहाँ पर एक और एक दो, यानी कि उनतीस। ठीक है, तो उनतीस जोड़ एक्स ठीक है, बटे पाँच बराबर छः होगा, नीचे कुछ नहीं तो एक मान लीजिए। आप यहाँ पर गुना होगा, इधर इधर गुना, इधर इधर गुना, तो एक से गुना करेंगे तो क्या होगा, उनतीस जोड़ एक्स होगा और यहाँ पर छः पचे तीस हो जाएगा। अब इसको देखिए आगे क्या होगा, x बराबर तीस और ये प्लस उनतीस है तो इधर आएगा तो माइनस उनतीस हो जाएगा, तो तीस में अगर उनतीस जाएगा तो बचेगा क्या, एक बचेगा, इसलिए x का मान कितना आया, एक आया। समझ में आया कि नहीं आया, x का मान कितना आया, एक आ गया। कैसे आया, सिंपल सा कहानी है। देखिए ये सब जो हो रहा है ना, ये सब मैं नहीं कर रहा हूँ, बल्कि जो मेरा पेन टेबलेट है ना थोड़ा वर्क कम कर रहा है। अब क्या प्रॉब्लम हो गया पता नहीं, कल से ही इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गया है। कोई दिक्कत नहीं, आप समझ गए कि नहीं समझे ये बात आप बताइए कमेंट बॉक्स पे। चलिए ये क्वेश्चन क्या है, थ्री फोर फाइव, जो थ्री फोर फाइव सेवेंटीन सबको हमने जोड़ दिया तो उनतीस आया, प्लस एक्स बराबर छः, ये मतलब इधर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दिया हमने, पाँच छः के तीस और इधर एक्स गुना किया तो उनतीस प्लस एक्स, तो एक्स बराबर तीस का तीस प्लस उनतीस से बराबर कर दीजिए माइनस उनतीस, तो एक्स बराबर कितना आया आंसर, एक आया। क्लियर है। अब हमारे पास लास्ट एक ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसको देख लेते हैं तो सेक्शन ये हमारा खत्म। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है कि यदि ई एक निश्चित घटना हो तो इसकी प्रायिकता पी कितना होगा, ठीक है। निश्चित घटना बोला है, यानी कि ये यहाँ पर एक श्योर इवेंट, श्योर, श्योर इवेंट है, मतलब एक निश्चित है, और जब निश्चित घटना होता है इसका प्रायिकता हमारा होता है एक। निश्चित घटना का प्रायिकता कितना होता है, एक होता है। क्लियर है, समझ में आया। निश्चित घटना का प्रायिकता कितना होगा, एक होगा। निश्चित घटना का प्रायिकता कितना होगा, एक होगा। तो ये रहा इस क्वेश्चन का आंसर। तो यहाँ पर मैंने आपको सेक्शन ए के कंप्लीट सॉल्यूशन को बताया। अब मैं जल्द ही सेक्शन बी के कंप्लीट सॉल्यूशन को भी अपलोड करूंगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.